नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कंचिन भारत वाज और आप देख रहे हैं हमारा यूटीब चैनल चीवन कोश हेल्दी रहने के लिए हम सब फल, सबजिया, सूप, फ्रेश फ्रूट जूस लेना पसंद करते हैं इसके अलावा हमारे किचन में भी ऐसे कई इंग्रिडेंट मौजूद होते हैं जो हमें कई हेल्थ बेनिफिट्स देते हैं इनमें से दो हैं मेथी और कलॉंची ये एक तरह के बीज होते हैं जिन्हें अगर सही मात्रा और ठीक तरीके से खाया जाए तो हमें कई सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिल सकते हैं अगर मेथी की बात की जाए तो आपको बता दें ये खाने का सुआथ तो बढ़ाती है इसके अलावा ये हमारे सुआस्ते के लिए भी बहुत फायदेमंद होती है मेथी के बीज वाइटमेन और मिनरल से भरपूर होते हैं आपको बता दें ये डाइबिटीज और हिर फॉल कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होते हैं वहीं अगर कलॉंजी की बात की जाए तो कलॉंजी, कैलशियम, आइरन, सिंक, मिगनीशियम और पोटैशियम जैसे पोशक तत्वों से भरापूरा होता है कलॉंजी वेट लॉस में काफी मददगार साबित होता है, साथ ही एस्तमा में काफी जादा लोगों को राखत पहुचाता है या दाश बढ़ाने में काफी ज़्यादा मददकार होता है ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है साथ ही सूजन जैसी समस्याओं में भी काफी ज़्यादा रहत दिलाता है ज्यादातर लोग health benefits के लिए इन्हें अलग-अलग यूज़ करते हैं लेकिन इनका साथ में सेवन बहुत ज़्यादा फायदिमन साबित हो सकता है इन दोनों के गुण healthy रखने में कारगर माने गए हैं तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताते हैं कि मेथी और कलॉंजी का साथ सेवन आपको क्या-क्या health benefit दे सकता है साथ ही आपको बताएंगे कि इसको किस तरीके से आप अपनी डाइट में शामिल करें और कितनी मात्रा में आपको रोज इसका सेवन करना है सबसे पहले बात करते हैं कि मेथी और कलॉंजी का साथ में सेवन आपको क्या-क्या health benefit दे सकता है जिन लोगों का वजन बहुत ज्यादा है उनके लिए भी मेथी दाना और कलॉंजी का एक साथ प्रियोग बहुत फायदेमन्द है इसके लिए एक कटोरी में मेथी और कलॉंजी के बीज एक साथ मिला कर उसमें नीबू मिलाएं और धूप में दो दिन तक सुखा दे रोजाना आठ से दस बीजो का सेवन करे इससे कुछ ही दिनों में आपके पेट की चरबी कम हो जाएगी इसके अलावा गुनगुने नीबू पानी में आधी चम्मच कलॉंजी और आधी चम्मच मेथी को मिलाएं और उसमें एक चम्मच शहद मिला दे दिन में इसे दो बार पिएं इससे भी वजन कम होता है आयरवेदिक गुनों से भरपूर मेथी और कलॉंजी पेट की समस्याओ को दूर कर सकती है इससे गैस, ब्लोटिंग और पेट में दर्द जैसी समस्याओं दूर होती है पाचन तंत्र में सुधार के लिए रोजाना सुभा, कलॉंजी और मेथी का भीगोया हुआ पानी पिएंगे तो आपको इससे बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे अगर आप रोजाना सीमित मात्रा में इस पानी का सेवन कर रहे हैं तो कुछ दिनों में आपका पाचन तंत्र दुरुस्त हो जाएगा आपको करना ये है कि रात में आधा चम्मच कलॉंजी और आधा चम्मच मेथी दाना एक गलास पानी में भीगोएं यानि कि 150 एमल पानी में भीगोएं सुभा उठकर इस पानी को खाली पेट पियें आप देखेंगे कि आपका पाचन तंत्र दिन पर दिन सुधरता जाएगा खराब लाइफस्टाइल और गलत खान पान का बुरा असर हमारी शरीर के एहम अंगो पर ज्यादा पड़ता है इन एहम अंगो में से एक है लिवर जिसके प्रभावित होने पर शरीर की कई अन्य समस्या हमें हेड लेती है आजकल फैटी लिवर की समस्या आम हो गई है इसे दूर करने के लिए भी मेथी और कलॉंजी का पानी पियें या फिर आप इन दोनों इंग्रिडेंट को भीगो कर खा भी सकते हैं हाना कि सेवन के दौरान मात्रा का आप विशेश धियान रखें आपको आधी चमच मेथी दाना और आधी चमच कलॉंजी रात में एक गलास पानी में भीगो कर रखनी है इसके बाद सुभा उटकर इसे खाली पेट आपको पीना है आप खुद महसूस करेंगे कि आपको लिवर की समस्या में बहुत रहत मिली है लेकिन अगर ये समस्या ज्यादा गंबीर है तो आपको अपनी डॉक्टर से सलह जरूर लेनी चाहिए और डॉक्टर के परामर्श के बिना कुछ भी होम रेमिडीज ना इस्तमाल करें वैसे आपको बता दे मेथी दाना और कलॉंजी को कॉंबिनीशन आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छा है ये बालों को स्ट्रेट रखता है साथ ही मस्बूत भी बनाता है मेथी और कलॉंजी प्रोटीन, मिनरल्स, वाइटमिन से फरपूर होती है इसलिए ये आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा फायदे मंद है वैसे दोस्तों आपको विशेश ध्यान इसकी मात्रा का रखना है क्योंकि अगर मेथी दाना और कलॉंजी का एक साथ सेवन आपको इतने फायदे पहुचाता है तो इसकी ज्यादा मात्रा आपको नुकसान भी पहुचाती है दरसल मेथी और कलॉंजी की तासीर काफी गरम होती है इसलिए इनका सेवन सीमित मात्रा में ही किया जाना चाहिए अधिक मात्रा में मेथी और कलॉंजी का सेवन करने से आपको नुकसान पहुच सकता है कई बार मीथी और कलॉंजी खाने से skin rashes, पेट में गडबड़ी, उल्टी और कब्च की समस्या देखने को मिल सकती है इसके साथ ही गर्ब अवस्ता में भी मीथी और कलॉंजी का साथ में सेवन करने से बचना चाहिए अगर आपकी पित्प्रकती है या फिर आप किसी स्वास्ते समस्या का सामना कर रही हैं तो एक्सपर्ट की राय पर ही मीथी और कलॉंजी का सेवन करें तो दोस्तों मीथी और कलॉंजी एक साथ अपनी डाइट में शामिल करें और इसके बेनिफिट्स उठाएं लेकिन विशेश ध्यान रखें इसकी मात्रा का फिलहां आज की वीडियो में इतना ही लेकिन ऐसे ही कहने वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे सबसे पहले आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और इस वीडियो को जियादा से जादा लाइक और शेयर करें